हेलो कल शिक्षा विभाग ने एक डॉक्यूमेंट जारी किया है विधानसभा के ज़रिए और उस डॉक्यूमेंट में कुछ स्टैट्स लिखा हुआ है। उसको अगर आप पढ़ेंगे तो आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि सातवें फ़ेज़ के अंदर कुल कितनी बहाली आने जा रही है। सबकी निगाहें इस बात पे हैं कि सोशल साइंस और कंप्यूटर साइंस में कुल कितनी वैकेंसी आती है, क्योंकि ये सारा जो सारा प्रॉब्लम है वो इन्हीं दो सब्जेक्ट्स का है। तो अभी आपके सामने एक डॉक्यूमेंट दिख रहा है, एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, ये कल से ही ग्रुप्स में घूम रहा है। इसी को लेकर के आज के अखबारों में खबरें भी छपी हैं और इसको पहले मैं एक बार पढ़ देता हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि इस डॉक्यूमेंट के आधार पर आप कितने परसेंट लोग जो सोशल साइंस, कंप्यूटर साइंस वाले हैं वो जॉब की उम्मीद रख सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वालिफाइड की बात करेंगे और उसमें से देखेंगे कि इस डॉक्यूमेंट में से कितना परसेंट लोग जॉब पा सकते हैं, किस कैटेगरी के लोग अपने आप को सेफ महसूस करें, कौन से कैटेगरी के लोगों के लिए परेशानी हो सकती है जॉब में, ये तमाम बातें होंगी इस वीडियो में। पहले मैं जो पैराग्राफ है उसको मैं पढ़ देता हूँ, उसके बाद फिर इस पर आते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, सातवें चरण में उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालय एवं नवस्थापित उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए माध्यमिक शिक्षक के, इस सेंटेंस पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर बात उन स्कूल्स की हो रही है जिनको अपग्रेड किया गया है। आपको याद होगा कि पीछे संजय कुमार ने एक प्रेजेंटेशन दिया था सीएम के सामने और वहां पर उत्क्रमित स्कूलों की ही बात हो रही थी। जो पहले से एस्टैब्लिश स्कूल है, जो पहले से एस्टैब्लिश स्कूल्स के अंदर अंदर जो रिक्वायरमेंट है टीचर की, जो STET की विज्ञापित वैकेंसी है, उसका मामला यहाँ नहीं है, उसकी बात नहीं हो रही। ये जो उत्क्रमित स्कूल है या नवस्थापित है, जो अभी हाल फिलहाल में गवर्नमेंट ने एस्टैब्लिश किया है, अब उसी को कह सकते हैं, जो उत्क्रमित स्कूल है उसी को आप नवस्थापित भी कह सकते हैं। तो वहां पर क्या हाल है, जो कितनी रिक्वायरमेंट है वो देखिए, चालीस हज़ार छः सौ पैंसठ पद हैं माध्यमिक के और उच्च माध्यमिक स्कूलों के सैंतीस हज़ार आठ सौ छियानवे पद हैं और इसमें से एक हज़ार कंप्यूटर का है, जो सैंतीस हज़ार सैंतीस सैंतालीस हज़ार आठ सौ छियानवे आपको दिख रहा है, forty seven thousand eight hundred ninety six जो आपको उच्च माध्यमिक का दिख रहा है, इसमें से थाउजेंड सीट, एक हज़ार सीट जो है वो कंप्यूटर साइंस का है। अब आपको स्टैट्स तो पता लग गया। अब इस स्टैट्स को देखने के बाद आप ये बात समझ गए होंगे, जो लोग रेगुलरली STET को फॉलो कर रहे हैं, सोशल साइंस में नंबर ऑफ सीट बढ़ करके ग्यारह हज़ार तक पहुंच सकता है और कंप्यूटर साइंस में नंबर ऑफ वैकेंसी बढ़ के तीन हज़ार तक पहुंच सकता है। ये चीज़ पहले से भी लोग समझ रहे थे, क्योंकि शिक्षा मंत्री ने भी और संजय कुमार ने भी इस तरह के बयान दिए हैं कि फरवरी के सॉरी इस साल 2022 की शुरुआत तक की जितनी भी अवेलेबल वैकेंसी होगी उन तमाम को जोड़ करके सातवें चरण की जो बहाली है वो निकाली जाएगी। तो इस बात को लोग पहले भी समझ रहे थे कि तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह पीछे अप्रूव हुआ था, बहुत सारे लोग रिटायर हुए, बहुत जगह पर स्कूल एस्टैब्लिश किया गया, तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी बढ़ेगी। और जो बढ़ा हुआ डेटा है स्टैट से, ये कोई अखबारों का जो येलो जर्नलिज्म होता है या कोई भी कहीं से भी कुछ स्टैट्स कई बार मंत्री या ब्यूरोक्रेट्स बोल देते हैं, ये वो सब नहीं है, ये एक रिटर्न डॉक्यूमेंट है और यहाँ पर जो स्टैट्स लिखा हुआ है, जो आंकड़े लिखे हुए हैं, उस पर आपको भरोसा करना होगा। तो इन आंकड़ों के हिसाब से सोशल साइंस में जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है वो ग्यारह हज़ार के आसपास होने जा रही है और कंप्यूटर साइंस में तीन हज़ार के आसपास होने जा रही है।
अब वन बाय वन इन दोनों पर बात करते हैं। सोशल साइंस में ग्यारह हज़ार कैसे हो रही है वो आप समझ गए होंगे, पाँच हज़ार प्लस एस वाली है। आ, बाद में भी और सीट क्रिएट हुई थी, पाँच हज़ार चार सौ कुछ क्रिएट हुई थी। थोड़ा बहुत बैकलॉग आएगा। बैकलॉग मतलब जनरल कैटेगरी में, बीसी कैटेगरी में, ईबीसी में, इन कैटेगरीज में नहीं आएगा, लेकिन पचास सौ ही आए, लेकिन आएगा कुछ शेड्यूल ट्राइब कैटेगरी में। कुछ कैटेगरीज चाहे कंपटीशन कितना भी ज़्यादा हो, बिहार में बहाली, टीचर बहाली में ये हो रहा है कि कुछ सीटें खाली रह जा रही हैं। कुछ कैटेगरीज के अंदर कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि अच्छे अच्छे कैंडिडेट बाहर हो रहे हैं, लेकिन कुछ कैटेगरीज के अंदर ये हाल है कि लोग नहीं मिल रहे हैं। इसलिए थोड़ा बहुत पचास सीट चालीस सीट आप मान के चलिए, कुछ ना कुछ बैकलॉग यहाँ से भी जाएगा, लेकिन वो बैकलॉग किसी काम का नहीं होगा। बहुत ज़्यादा लोगों को उसमें ध्यान नहीं देना चाहिए। सोशल साइंस का जो बैकलॉग है पचास सौ सीट का, उसके अलावा और भी कुछ लोग रिटायर हुए, बहुत जगहों पर नया स्कूल आया, तो कुल मिला के आप ये मान लें कि पाँच पाँच हज़ार दो बार ऐड करें, उसके अलावा कुछ थोड़ा बहुत और ऐड करें, तो ये तकरीबन जो टोटल आंकड़ा है ये ग्यारह हज़ार के आसपास पहुंच जाएगा। कंप्यूटर पर बाद में आते हैं। ग्यारह हज़ार के आसपास आप इस स्टेट्स को देख करके तो आपको श्योरिटी है। पच्चीस हज़ार क्वालिफाइड है। कई लोगों का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का इशू है, मान लें कि लमसम चार पाँच हज़ार लोग बाहर हो जाएंगे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के चक्कर में। बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट जिनका बीएड पूरा नहीं हुआ था, उन लोगों ने फॉर्म भर दिया। बहुत सारे लोग ऐसे जिनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल ही नहीं करते, तो आप मान लें कि वो पच्चीस हज़ार बीस हज़ार के आसपास आ जाएगा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वाले इशू पर जब बाहर करेंगे तो। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं सोशल साइंस के जिन्होंने पेपर टू भी दे रखा, तो डेफिनेटली जिसकी जॉब पेपर टू में होगी, इलेवन ट्वेल्व में होगी, वो नाइन टेन में तो जॉब करने नहीं जाएगा। सबको बेहतर पोस्ट चाहिए, बेहतर सैलरी चाहिए, तो दो तीन हज़ार तो हो सकता है कि इस चक्कर में बाहर हो जाएं। तो ओवरऑल आप मान के चलिए कि सत्रह अठारह हज़ार की भीड़ फाइनली होगी सोशल साइंस की, जो इन सीट्स के लिए कॉम्पीट कर रही होगी। मतलब सत्रह अठारह हज़ार की भीड़ तकरीबन ग्यारह बारह हज़ार सीट पर फाइट कर रही होगी। मतलब अगर आप इस हिसाब से देखें तो आप अठारह हज़ार पे बारह हज़ार है तो तकरीबन ये बन गया छियासठ सड़सठ परसेंट के आसपास का ये आंकड़ा बनता है। मतलब आप अंदाजन ये मान लें कि सातवें फेज के अंदर सोशल साइंस में तकरीबन जितने लोग अप्लाई करेंगे उसमें से तकरीबन सत्तर परसेंट लोगों की जॉब हो जाएगी। इस बात को आप फिर से नोट करें, इस बात पर ध्यान दें कि सोशल साइंस में सातवें फेज के अंदर जितने कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, जो आंकड़े आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहे हैं, अगर इन्हीं आंकड़ों को आगे बढ़ाते हुए सरकार ने सातवें फेज का विज्ञापन निकाल दिया तो सोशल साइंस में सत्तर परसेंट लोगों की जॉब हो जाएगी। सत्तर परसेंट लोगों का जॉब हो जाना कोई मतलब मामूली बात नहीं है। मेरे हिसाब से ये काफ़ी हद तक ये मतलब कैंडिडेट्स को सेटिस्फाई करने वाला है। बहुत सारे लोग जो इस बहाली को लेकर के परेशान थे, अगर किसी सब्जेक्ट के अंदर सत्तर पचहत्तर परसेंट लोगों की बहाली हो रही है, वो भी आज के टाइम जितना हाई कंपटीशन है, तो मेरे हिसाब से ये बहुत अच्छा फिगर है।
और बहुत सारे लोगों की जॉब हो जाएगी। अब ये भी देखना होगा कि सरकार बहाली करती कैसे है, वो एकेडमिक पर ही चली जाती है या STET नंबर को तवज्जो देती है या कोई बीच का रास्ता निकलता है, ये तो आगे आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इस बात को आप कंफर्म मान के चलिए कि जो स्टैट्स आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं, अगर यही चीज़ रही तो सोशल साइंस में सत्तर परसेंट लोगों की जॉब होने जा रही है। अब आते हैं कंप्यूटर साइंस में। संख्या के हिसाब से सोशल साइंस सबसे बड़ा सब्जेक्ट है, नंबर ऑफ क्वालिफाइड। पर जब हम लोग कैलकुलेट करेंगे number of candidates fighting for per seat के हिसाब से, हर एक वैकेंसी के लिए, हर एक पोजीशन के लिए कुल कितने कैंडिडेट्स कॉम्पीट कर रहे हैं, तो उस हिसाब से कंप्यूटर साइंस सबसे हाई कंपटीशन वाला सब्जेक्ट है। सत्रह हज़ार प्लस कैंडिडेट सिर्फ पहले जो विज्ञापित वैकेंसी सोलह सौ तिहत्तर सीट के लिए, तो आप इस सम, समझ सकते हैं कितना हाई कंपटीशन इसके अंदर है। इसके अंदर कंप्यूटर साइंस में बैकलॉग ज़्यादा आएगा और बैकलॉग जो सीट आएगी 300 के आसपास, मेरा अंदाज़ा है, बहुत पहले मैंने ये बात कह दिया था कि 300 के आसपास बैकलॉग आएगा। लेकिन ये है कि उस 300 सीट में जो जनरल मेल कैटेगरी का कैंडिडेट है वो ज़्यादा उम्मीद ना रखें, बाकी और कैटेगरी के लोगों को थोड़ा बहुत फ़ायदा हो सकता है, लेकिन जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनको वहाँ से कोई फ़ायदा नहीं। आमतौर पर सभी बैकलॉग्स में आपको एक कॉमन ट्रेंड दिखेगा कि वो पहले तो कैटेगरी बाई कैटेगरी ट्रांसफ़र होता है, जिस कैटेगरी की सीट छठे में खाली रह गई या सातवें में भी उसी कैटेगरी को मिल जाती है। तो आमतौर पर जनरल को ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता, लेकिन जहाँ कहीं भी बहुत ज़्यादा बैकलॉग बच जाती है, जैसे कई सब्जेक्ट्स के अंदर है ऐसा, भाषा के सब्जेक्ट आप देखिए छठे फेज़ के अंदर, अब मैथ साइंस में भी देख लीजिए बहुत ज़्यादा सीट बच रही, तो वैसी कंडीशन में जनरल कैटेगरी को भी फ़ायदा हो, होगा। लेकिन कंप्यूटर साइंस में ऐसा भी नहीं है। कंप्यूटर साइंस में चालीस पचास लोग एक्टिव थे छठे फेज़ के अंदर, जिन लोगों ने जॉब के चक्कर में जगह जगह पर अप्लाई किया और इन लोगों ने जनरल की सीट को ही ऑक्यूपाई किया है। तो जनरल के कैंडिडेट इस बैकलॉग सीट से बहुत ज़्यादा उम्मीद ना रखें, लेकिन कैटेगरीज को फ़ायदा है। 300 सीट आएगी, सोलह सौ तिहत्तर दो हज़ार बन जाएगा और एक हज़ार सीट और यहाँ पर बात हो रही है, तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी होगी तीन हज़ार। अब कैंडिडेट कितने हैं? सत्रह हज़ार तो हैं, लेकिन ये बात मैंने पहले कई वीडियोज़ में कहा, एक अंदाजन है कि इसमें से आधे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि बीसीए वाले या बीटेक दूसरे ब्रांच वाले, कंप्यूटर या IT वाले नहीं हैं, मैकेनिकल वाले हैं, सिविल वाले हैं। इस उम्मीद में फॉर्म भर दिया कि कहीं से पीजीडीसीए, कहीं प्राइवेट यूनिवर्सिटी से ख़रीद लेंगे मेन टाइम पर और इस जॉब में आ जाएंगे। क्योंकि अभी तक बिहार में शिक्षक बहाली का ऐसे ही चलता रहा। अगर एक लाख शिक्षक का फोल्डर गायब है तो आप समझ सकते हैं कितने बड़े पैमाने पर धांधली है, कितने बड़े पैमाने पर गड़बड़ी हुई है। और उस गड़बड़ी को लोग फॉलो करते हुए बहुत सारे लोगों ने इस उम्मीद में भर दिया कि इसमें फिर से गड़बड़ी करेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट नहीं करते थे लेकिन अप्लाई कर दिया इसके अंदर। तो जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करती हुई भीड़ है वो आधी हो सकती है। आप मान लें कि सत्रह हज़ार में से नौ हज़ार, आठ हज़ार के आसपास की भीड़ है। अगर हम लोग नौ हज़ार ही मानते हैं सीट कितनी आ रही है? तीन हज़ार, मतलब वन थर्ड। एक तरफ जहाँ सोशल साइंस में सत्तर परसेंट लोगों की जॉब होती हुई दिख रही है, कंप्यूटर साइंस में तैंतीस परसेंट लोगों की जॉब होती दिख रही है। उसको भी आप थोड़ा घटा ही लें, क्योंकि क्या पता इसमें भी अभी और बहुत, क्योंकि कंप्यूटर साइंस करप्शन का सबसे ज़्यादा शिकार ये सब्जेक्ट है। बीएड नहीं होने की वजह से लोगों ने धड़ल्ले से इसमें एग्जामिनेशन दिया है, जिसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल भी नहीं हो रही थी, उसने भी इसमें एग्जाम दे दिया है। तो कंप्यूटर साइंस बड़ा अजीब सब्जेक्ट, बड़ा हाई कंपटीशन वाला सब्जेक्ट, बड़ा अनसर्टेनिटी वाला सब्जेक्ट बन गया है। यहाँ पर आपका स्कोर कितना भी अच्छा रहे, अनसर्टेनिटी जो है वो बनी रहेगी इस सब्जेक्ट के अंदर। लेकिन ओवरऑल भी अगर आप देखें तो इसमें 30-35 परसेंट के आसपास कैंडिडेट्स की ही जॉब हो पाएगी, अभी तक जो दिख रहा है स्टैट्स उसके हिसाब से। अब जॉब किसकी होगी ये तो डिपेंड करेगा कि गवर्नमेंट बहाली कैसे करती है। वो एसटीटी नंबर पर ले जाती है बहाली को, या एकेडमिक पर ले जाती है, या मिला करके लोगों दोनों को लिया जाता है, ये तो आगे आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन कंप्यूटर साइंस शुरू से ही बहुत हाई कंपटीशन वाला सब्जेक्ट था और अभी जो कुछ निकल के आया उसमें भी ये बात बहुत क्लियर है कि कंप्यूटर साइंस हाई कंपटीशन वाला सब्जेक्ट बना रहेगा। तकरीबन 30 से 35 परसेंट लोगों की ही जॉब होती हुई दिख रही है कंप्यूटर साइंस के अंदर। अब कंप्यूटर साइंस का कैंडिडेट क्या करे? सीट बढ़ाने की मांग मैंने बहुत बार कहा है, आज के देखते हैं आप बहुत सारे प्रोटेस्ट होते हैं मेरिट को रीस्टोर करने के लिए, हाँ, मार्च के रिजल्ट पे सबको बहाली देने के लिए ऑल क्वालिफाइड पर। लेकिन ये मुद्दा प्रमुखता से होना चाहिए कि इन दोनों सब्जेक्ट्स के अंदर आप सीट, गवर्नमेंट सीट बढ़ा दे और इस मामले को हल कर दे। दोनों तरफ के प्रोटेस्ट ऑटोमेटिक खत्म हो जाएंगे अगर गवर्नमेंट सीट बढ़ा करके ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को जॉब दे दे। हालांकि कंप्यूटर साइंस में फिर भी वैसे वैसे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि स्कूल ही जब नौ हज़ार है और कैंडिडेट सत्रह हज़ार है तो फिर कहाँ से सबकी जॉब हो पाएगी। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को जॉब देकर के इस मसले को हल किया जा सकता था। तो अभी भी जितने भी कंप्यूटर साइंस के कैंडिडेट जो सुन रहे हैं, अभी अभी भी थोड़ा टाइम बचा है, कुछ हफ्ते बचे हैं, चाहे पटना जा करके संजय कुमार से मिलना हो या उनको ख़त भेजना हो, ट्विटर पे उन, उनको टैग करके अपना ट्वीट करना हो, मैसेज करना हो, व्हाट्सएप करना हो, जैसे करना है कीजिए, पर उन लोगों के दिमाग में ये बात डालिए कि ये इशू दो सब्जेक्ट का है और इन दो सब्जेक्ट में भी ये इशू कंप्यूटर साइंस का ज़्यादा है, इसलिए कंप्यूटर साइंस में बाकी सब्जेक्ट्स की तरह थोड़ा ज़्यादा सीट बढ़ाया जाए। और कंप्यूटर साइंस की ज़रूरत है। कंप्यूटर साइंस के टीचर कहाँ काम कर रहे हैं आज के टाइम पे? कंप्यूटर एजुकेशन के लिए न्यू एजुकेशन, एजुकेशन पॉलिसी के अंदर गवर्नमेंट ने कई सारे प्रोविजन कर रखे हैं। आने वाला कल कंप्यूटर का है, आज भले जो भी हाल कर दिया सरकार ने, लेकिन आगे आने वाला कल कंप्यूटर का ही है। तो कंप्यूटर में सीटें बढ़नी चाहिए। अगर बाकी सभी सब्जेक्ट्स में आपने देखा पेपर वन के तो लगातार सभी सब्जेक्ट्स में पाँच पाँच हज़ार सीट दिख रहा है, और अब ये सारा जो सातवें फ़ेज़ का जो अभी स्टेट्स दिख रहा है, इसमें तो लगता है कि सब में डबल डबल हो जाएगा। तो कंप्यूटर में पाँच हज़ार सीट क्यों नहीं हो सकता है? अगर गवर्नमेंट पाँच हज़ार सीट कर देगी तो ये मसला काफ़ी हद तक हल हो जाएगा। लेकिन अगर तीन हज़ार सीट ही रह गई तो बहुत सारे अच्छे कैंडिडेट भी बाहर हो जाएंगे, खास करके जनरल मेल और बीसी मेल में हाई कंपटीशन की वजह से इन दो कैटेगरीज के काफ़ी सारे क्वालिटी कैंडिडेट्स भी बाहर हो जाएंगे। इसलिए सीट बढ़ाने की जो मांग है उसको थोड़ा पुरजोर तरीके से उठाइए। आप जैसे भी जो भी कर सकते हैं, अपना आप थोड़ा सा भी कंट्रीब्यूशन दीजिए इस चीज़ के लिए। ये दो सब्जेक्ट का मसला है और इन दो सब्जेक्ट में भी कंप्यूटर साइंस का ये मसला ज़्यादा है। तो अभी के लिए यही सारी बातें थी, बाकी आपकी जो भी राय हो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। अभी के लिए इतना ही। आगे जो भी अपडेट आता है सातवें फ़ेज़ की बहाली से संबंधित, उसमें मैं आपको अपडेट कर दिया करूँगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you.